इस वीडियो में जो हम यूएफा चैंपियंस लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Chelsea vs LIL के बीच। मैच का वेन्यू होगा चेल्सी, रात में 1:30 AM पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बात करें चेल्सी की, one of the best side है यूरोप में। पिछले सीजन का चैंपियंस लीग टाइटल इन्होंने ही जीता था और ये प्रीमियर लीग की भी अभी टाइटल रेस में एक तरीके से बने हुए हैं, ऑल्दो थोड़ा मुश्किल ज़रूर है बट वहाँ पे भी इस सीजन बने हुए हैं। लील पिछले साल का फ्रांस का चैंपियन है, यानी कि जो फ्रेंच लीग वन थी पिछले साल इन्होंने जीती थी, पीएसजी नंबर टू में फिनिश की थी, बट ये सीजन लील का वहाँ पे अच्छा नहीं जा रहा, अभी वो वहाँ पे मिड टेबल में फ्रेंच लीग वन में, तो आप इन्हें एक तरीके से वन सीजन वंडर भी कह सकते हैं। फिलहाल दोनों की स्क्वाड क्वालिटी की बात करें, चेल्सी एक फार बेटर साइड है एज कंपेयर टू लील, और ये मैच चेल्सी के घर में भी है, तो चेल्सी इस मैच में क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। वैसे यूसीएल है, यहाँ पे किसी भी अपोनेंट को अंडर एस्टिमेट नहीं किया जा सकता, बट स्टिल चेल्सी बहुत अच्छा फुटबॉल खेल रही है, जबकि लील की जो रिसेंट फॉर्म है अपने वहाँ उतनी अच्छी भी नहीं चल रही है, इस वजह से चेल्सी यहाँ पे फेवरेट्स होगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ ग्रुप स्टेज। चेल्सी ने अपने ग्रुप में सेकंड फिनिश किया जुवेंटस के पीछे और उस वजह से इन्होंने क्वालिफाई किया। छः में इन्होंने तेरह गोल स्कोर किए थे, चार कंसीड किए और तेरह इनके पॉइंट थे, जबकि लील ने अपना ग्रुप टॉप किया, बट इनके ग्रुप में आप देखेंगे ना सब इन्हीं के लेवल की टीम है, मतलब कोई बहुत बड़ी टीम नहीं मिली, एक सविया जरूर है, वो भी उन्होंने थर्ड फिनिश किया, नंबर वन में फिनिश किया इन्होंने, छः में सिर्फ सात गोल मारे, चार कंसीड किए और ग्यारह इनके पॉइंट थे। तो ये रहा दोनों का ग्रुप स्टेज के फिक्चर्स। अब नॉकआउट में इन दोनों का मैच है, पहला लेग अभी चेल्सी के होम में, दूसरा लेग होगा लील के होम में, उसके बाद होगा इस फिक्चर का विनर डिसाइड, वो नेक्स्ट राउंड में क्वालिफाई करेगा। तो मैंने आपको बता दिया अपने घर में चेल्सी एक क्लियर कट फेवरेट टीम है, तो स्मॉल लीग में हम चेल्सी को ही फेवर करके अपनी टीम बनाएंगे इस मैच में। तो फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले चेल्सी की बात कर लेते हैं। तो ये फेवरेट्स होंगे, मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करने वाला हूँ स्मॉल लीग में, यानी कि सेवन, और अपोनेंट लील के पिक करूंगा सिर्फ फोर प्लेयर। तो चेल्सी के लिए जेम्स, चिलवेल और माउंट इस मैच में बाहर हैं, तो इनकी इलेवन देखते हैं। एडवर्ड मेंडी इनके गोलकीपर होंगे। थ्री इन द बैक में पहले ये खेलते थे, लेकिन अभी लास्ट कुछ मैचेस से थोड़े प्लेयर्स शॉर्ट हैं, इस वजह से थॉमस ट्यूकल ना फोर थ्री थ्री में शिफ्ट हो गए फॉर्मेशन में। वैसे रियलिस्टिकली देखे जाए तो ये भी थ्री इन द बैक ही है, मैं वो आगे बताऊंगा। अभी के लिए जो इनके चार डिफेंडर होंगे, सिल्वा रूडिगर दो सेंटर बैक होंगे, क्रिश्चियनसन पिछले मैच में as a makeshift right back खेले थे, इस मैच में भी एक्सपेक्टेड राइट बैक खेलेंगे, और Alonso as a left back होंगे। वैसे यहाँ पे सार नाम का प्लेयर भी स्टार्ट कर सकता है। अगर ये बैकलाइन रहती है, अभी के लिए मैं चारों ही डिफेंडर चेल्सी के रिकमेंड करूंगा, बिकॉज यहाँ पे मुझे बहुत अच्छा क्लीन शीट का चांस चेल्सी का लग रहा है। स्टिल आप मिनिमम तीन डिफेंडर तो श्योरली पिक कीजिए अगर आप चार पिक नहीं करते। अब मैं आपको बताता हूँ क्यों ये भी थ्री इन द बैक हो सकती है। वैसे आपको फॉर्मेशन में दिखेगी फोर बैक फोर वाली फोर थ्री थ्री दिखेगी, बट यहाँ पे क्या होगा ना, जब गेम स्टार्ट होगा क्रिश्चियनसन, सिल्वा और रूडिगर तीन सेंटर बैक बन जाएंगे, अलोंसो थोड़ा आगे ड्रिफ्ट करेंगे लेफ्ट विंग बैक बन जाएंगे, और जियाज बन जाएंगे राइट राइट विंग बैक। ये यहाँ से थोड़ा डिफेंसिव वर्क भी करेंगे और अटैक भी करेंगे। बट अभी के लिए हम एज्यूम कर रहे हैं बैक फोर खेलेंगे, तो फिलहाल के लिए मिनिमम तीन अगर आपको चूज करने हैं, मेरी टॉप थ्री चॉइस रहेंगे Silva, Rudiger and Alonso. Christensen भी अच्छे हैं, पिछले मैच में थोड़ा अटैक भी कर रहे थे, बट सिल्वा और रूडिगर हेडर्स में बहुत ज़्यादा सॉलिड है, कभी भी हेडेड गोल मार सकते हैं और डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं। और अलोंसो बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं, फ्री किक वगैरह भी लेते हैं, लेफ्ट फुट बहुत अच्छा है इनका, कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं इस पोजीशन से, और डिफेंसिव वाइज भी ठीक ठाक है। तो अगर आपको तीन पिक करने में इन तीनों के साथ जा रहा हूँ, अगर आपको चारों पिक करने हैं आप चारों पिक कर सकते हैं। अब अगर सार नाम का प्लेयर खेलता है एज ए लेफ्ट विंग बैक, वैसे पिछले मैच में उस बंदे ने अच्छा खेला था, बट उस केस में आप उसको ड्रॉप करके क्रिश्चियनसन के साथ जा सकते हैं। तो ये इनका डिफेंस था। मिडफील्ड में जॉर्जिनियो मस्ट पिक रहेंगे, उसका रीजन बताने की जरूरत नहीं, आप सब जानते होंगे। ये बंदा चेल्सी का मेन चॉइस पेनल्टी टेकर है और ये विदाउट गोल असिस्ट भी अच्छे 20 से 25 सेव पॉइंट मोस्टली मैचेस में देता है पासेस और डिफेंसिव एबिलिटी से। तो पेनल्टी वाला प्लेयर हम वैसे भी ड्रॉप नहीं करते, तो जॉर्जिनियो यहाँ पे मस्ट पिक रहने वाले हैं। अब मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको लग रहा है ना कोई एक अटैकर फ्लॉप जाएगा, आप कांटे या कोवाचिच में किसी एक के साथ जा सकते हैं, दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों अच्छे प्लेयर है, दोनों मैक्सिमम 20-25 सेव पॉइंट मोस्टली मैचेस में देते हैं। थोड़ा डिफरेंस यह है, कांटे थोड़ा डीप सिट करते हैं यानी कि डिफेंस में ज़्यादा फोकस करते हैं, जबकि कोवाचिच फ्री रनर है, बॉक्स टू बॉक्स आगे आगे के एरियाज में रन बना के दूसरे बंदों को भी सप्लाई करते हैं ऐसे करके, और खुद भी गोल मारने कभी ना कभी जाते हैं। तो इन दोनों में ज़्यादा लाइकली चांस है गोल स्कोरिंग का कोवाचिच का। बट अगर यहाँ पे मान लीजिए गोल असिस्ट नहीं आता, मे भी हो सकता है कोवाचिच से ज़्यादा पॉइंट कांटे दे, किसी मैच में कोवाचिच ज़्यादा दे देते हैं। तो कहने का मतलब यह है, पता लगा पाना मुश्किल है कि कौन ज़्यादा अच्छा करेगा, कभी कांटे अच्छा करते हैं, कभी कोवाचिच अच्छा करते हैं। अगर आपको लग रहा है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, मे बी आप इन दोनों में किसी एक के साथ जा सकते हैं, या अगर आप तीन ही डिफेंडर ले आ रहे हैं, एक एक्स्ट्रा मिडफील्डर या फॉरवर्ड ले आ रहे हैं, तो उस केस में भी आप कोवाचिच या कांटे में किसी एक के साथ जा सकते हैं। अब एक चीज़ और, कांटे जनरली मैंने देखा है पूरा मैच खेलते हैं, कोवाचिच कभी कभी पंद्रह मिनट पहले सब्सिट्यूट हो जाते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। फॉरवर्ड में जियाज मस्ट पिक रहेंगे, मोस्ट इन फॉर्म चेल्सी प्लेयर हैं, पिछले तीन back to back Premier League matches में जियाज ने स्कोर किया है। लास्ट मैच में जो पैलेस के अगेंस्ट वन नील से चेल्सी जीती थी, डाइंग मिनट में गोल वो भी जीएस ने स्कोर किया था और उससे पहले उसी मैच में इनका एक गोल रूल आउट भी होता ऑफ साइड के कारण। तो जीएस जिस तरह की फॉर्म में मस्ट पिक रहने वाले हैं। अगर आपको लुकाकू को भरोसा नहीं है क्योंकि स्ट्रगल कर रहे हैं तो चाहे आप जीएस को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। अब लुकाकू अगर स्टार्ट करें मैं पिक करूंगा ही करूंगा। वैसे आउट ऑफ फॉर्म में बहुत criticism भी झेलने को मिली है, बट दोस्तों ये बहुत बड़ा स्ट्राइकर है, आप जानते होंगे इनके बारे में। वो थोड़ा अडेप्ट होने में टाइम लग रहा है चेल्सी में, लेकिन स्टिल लुकाकू पे हमें डाउट नहीं है। हाफ सर्विस भी है, कनेक्ट कर देंगे, मतलब कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं। तो अभी के लिए लुकाकू स्टार्ट करते हैं, अभी भी मैं पिक करूंगा और एक टॉप कैप्टनसी ऑप्शन अभी भी रहेंगे, जितनी भी ये खराब फॉर्म में हो। Lukaku is Lukaku. Havertz goal assist आया ठीक है, विदाउट गोल असिस्ट उतने पॉइंट नहीं देते, बट हावर्ट्स हावर्ट्स का पिक करना मतलब एक तरीके से रिस्क लेना है, क्योंकि अगर गोल असिस्ट नहीं आता शायद आपको इनसे ज़्यादा पॉइंट कोई दूसरा प्लेयर कोवाचिच या कांटे देते, तो पॉइंट लेना है, देन ओनली आप हावर्ट्स के साथ जाना। मे बी मैं अभी के लिए पिक ना करूँ, हो सकता है मैं पिक कर लूँ। दूसरी चीज़, अगर हावर्ट्स का ऑफ डे आता है मे बी सब्सिट्यूट भी हो सकते हैं, इनके प्लेस में वर्नर आ सकते हैं, या हो सकता है लुकाकू बेंच हो उनके प्लेस में वर्नर के लिए, फिर वर्नर भी हावर्ट्स की तरह ही है, गोल असिस्ट है ठीक है, विदाउट गोल असिस्ट में भी उतने पॉइंट ना दे, तो यहाँ पे आप अपना कॉल ले सकते हैं। तो ये चेल्सी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी के लिए जो मस्ट पिक प्लेयर है, ये तीन डिफेंडर में मस्ट पिक कह रहा हूँ, सिल्वा, रूडिगर, अलोंसो, फोर्थ में जॉर्जिनियो और फिफ्थ में जीएस कह रहा हूँ। अभी लुकाकू खेले मैं लुकाकू भी कह रहा हूँ, सिक्स प्लेयर। सेवंथ आपका कॉल है, इधर फोर्थ डिफेंडर, इधर हावर्ट्स, इधर कांटे कोवाचिच में कोई एक, ये कॉल आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। फिलहाल ये इनके सीजन के स्टैट है प्रीमियर लीग के, मैंने यूसीएल के स्टैट नहीं लिखे, प्रीमियर लीग के लिखे हैं, ज़्यादा आपको इन्फो इससे मिल जाएगी। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं लील की। तो जार्डिम इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे, अभी के लिए मैं इनको रिकमेंड करूंगा बिकॉज चेल्सी पोजीशन डोमिनेट करके ज़्यादा अटैक करेगी, तो ये अच्छे सेव्स हमें दे सकते हैं। चार इनके डिफेंडर होंगे, जैकी चेलिक, फॉन्ट, बॉटमैन और गुडमिनसन। फिलहाल के लिए इनके डिफेंस में वैसे तो मैं अभी के लिए किसी भी किसी के साथ भी नहीं जा रहा हूँ, मैं मैक्सिमम चेल्सी के डिफेंडर पिक कर रहा हूँ। स्टिल इनके डिफेंस में भी कुछ अच्छे ऑप्शन हैं, जैसे जो राइट बैक है चेलिक, ये बंदा डिफेंसिव वाइज भी अच्छा है और असिस्ट पोटेंशियल भी अच्छा है, और ये अभी के लिए मेरी नंबर वन पिक है। और फॉन्ट और बॉटमैन ये दोनों हेडर्स में बहुत सॉलिड है, खासतौर पे बॉटमैन तीन हेडेड गोल लगा चुके हैं और ये वही बॉटमैन है जो अभी पूरे जनवरी ट्रांसफर विंडो में न्यू कासल से लिंक थे, आते आते इनका ट्रांसफर रुक गया, नहीं तो ये न्यू कासल यूनाइटेड में आपको दिखाई देते, हो सकता है नेक्स्ट सीजन दिखाई दे। बाकी गुडमिनसन ने कोई ज़्यादा खास किया नहीं, मे बी अगर आपको एक चूज करना है इन तीनों में किसी एक के साथ जा सकते जा सकता है। मेरी पहली चॉइस अभी भी चेलिक रहेंगे, सेकंड मेरी बॉटमैन रहेंगे और थर्ड रहेंगे फॉन्ट, जो कि पहले प्रीमियर लीग में खेल चुके हैं साउथ हैम्पटन में। तो कॉल आपका है, इधर चेलिक, बॉटमैन, फॉन्ट में किसी एक के साथ जाया जा सकता है, बट अभी के लिए हो सकता है मैं एक भी पिक ना करूँ, हो सकता है मैं एक पिक करूँ, तो चेलिक मेरी चॉइस रहे। मिडफील्ड में सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है बेंजामिन एंड्रे, इस टीम का one of the best player है। ये बंदा डिफेंसिव वाइज बहुत ज़्यादा सॉलिड है, बहुत टैकल्स इंटरसेप्शन करता है और पासेस भी करता है, ठीक ठाक असिस्ट पोटेंशियल भी है। तो मैं बेंजामिन एंड्रे को शोरली पिक करने वाला हूँ। टिमोटी भी कुछ ज़्यादा खास किया नहीं, हिट एंड मिस प्लेयर है, बहुत इनकंसिस्टेंट है, तो इग्नोर कर रहा हूँ। बाम्बा नाम का प्लेयर है ना दोस्तों, इसके पास पोटेंशियल बहुत है, बट पिछला सीजन इसने बहुत गोल्स असिस्ट भी किए थे, लेकिन ये सीजन ये बंदा पूरी तरह से फ्लॉप रहा है। बीस मैचेस के समथिंग खेल लिया और सिर्फ दो असिस्ट किए हैं। तो ऐसे ऐसे आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर के साथ मैं अभी के लिए स्मॉल लीग में तो रिकमेंड आपको नहीं करूंगा। तो बाम्बा भी जीएल पिक होने वाले हैं। जी का ठीक ठाक प्लेयर है, अगर आपको लग रहा है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा मे भी एक ऑप्शन हो सकते हैं। उतने ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट उतने अच्छे भी नहीं है, मतलब उतने स्टेट अच्छे नहीं है, स्टिल डिसेंट आपको डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, कभी कभी असिस्ट वगैरह भी कर देते हैं, गोल वगैरह। तो मे बी अगर आपको लग रहा है कोई अटैकर डेविड या यिलमाज भी फ्लॉप जाएगा, आप जीका के साथ जा सकते हैं। अब यिलमाज और डैमेज जोनाथन डेविड इनके दो बेस्ट अटैकिंग प्लेयर हैं। पिछले सीजन यिलमाज ने बहुत ज़्यादा गोल्स मारे थे, लील को टाइटल जिताने में मेन रोल रहा था। इस सीजन उतने गोल्स नहीं आए, स्टिल चार गोल तीन असिस्ट है, जबकि डेविड ने बहुत गोल मार दिया, बारह गोल तीन असिस्ट कर चुका है बंदा, बट अभी रिसेंट फॉर्म डेविड की उतनी अच्छी नहीं है। अब ये दोनों ने ना दो दो पेनल्टी ली है इस सीजन लीग वन में, बट जब डेविड और यिलमाज दोनों फील्ड में रहते हैं ना तो पेनल्टी यिलमाज रहता है, तो इससे हमें पता चला main choice penalty taker Burak Yilmaz है। अभी के लिए वैसे तो मैं दोनों पिक कर रहा हूँ, बट अगर दोनों फ्लॉप रहते हैं ना ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे। स्टिल अगर आपको लग रहा है इनमें से कोई एक फ्लॉप जाएगा, आप उसके लिए जीका या जैकी चेलिक फॉन्ट बॉटमैन में किसी एक के साथ जा सकते हैं। वैसे मैं एज्यूम कर रहा हूँ क्या भरोसा एक गोल आ जाए, इस वजह से मैं डेविड यिलमाज दोनों के साथ जा रहा हूँ। लेकिन प्रॉब्लम यही है अगर गोल असिस्ट नहीं आए इनसे ज़्यादा पॉइंट ये डिफेंसिव मिडफील्डर या डिफेंडर्स दे जाएंगे, बट मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं स्कोर ये कर सकते हैं। और दूसरा, अब मान लीजिए हमने जी का पिक किया, जी का देगा बीस पॉइंट और अगर गलती से यिलमाज ने स्कोर कर दिया, डेविड ने स्कोर कर दिया, ये उसके डबल से भी ज़्यादा पॉइंट दे देंगे। तो ये लील के प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी के लिए जो दो मस्ट पिक प्लेयर है, एक जाडिम हो गए, एंड्रे हो गए, थर्ड और फोर्थ में यिलमाज और डेविड के साथ जा रहा हूँ। आपको लग रहा है इनमें से कोई एक फ्लॉप जाएगा, आपको लग रहा है यिलमाज फ्लॉप जाएगा, उसको हटाइए, जी का भी कर लीजिए या चेलिक फॉन्ट बॉटमैन में किसी एक के साथ आप जा सकते हैं। फिलहाल मैंने बता दिया पेनाल्टी फर्स्ट चॉइस यिलमाज ही है, और जब यिलमाज फील्ड में नहीं होगा तो डेविड पेनाल्टी लेगा। फिलहाल ये इनके सीजन के स्टेट हैं लीग वन के। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक टू नील या एक टू वन चेल्सी विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। मुझे लग रहा है चेल्सी अपने घर में अच्छा खेल के लील को हरा देगी। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने जार्डिम लिया है लील के, चार डिफेंडर मैंने चेल्सी के अभी के लिए लिए हैं, और तीन अटैकर में जॉर्जिनियो है जो पेनल्टी टेकर है, ये जो बहुत अच्छी फॉर्म में है, और मैंने फिर से लुकाकू पे ट्रस्ट किया है क्योंकि इनको अंडर एस्टिमेट हम नहीं कर सकते। यहाँ बेंजामिन एंड्रे, यिलमाज और डेविड मैंने ले लिया, मैंने आपको बता दिया। इनमें से आपको लग रहा है जो फ्लॉप जाएगा उसको हटाइए, सीधे सीधे जीका ले लीजिए। डिफेंस में जैकी चेलिक, बॉटमैन, इनमें से कोई एक बंदा ले लीजिए। वैसे जनरली देखा जाए हम लुकाकू को कैप्टन करते हैं, बट थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म है तो आप चाहे तो जीएच को कैप्टन करके लुकाकू वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं, नहीं तो वैसे तो मैं लुकाकू ही कैप्टन करूंगा, मैं अभी भी इन पे ट्रस्ट करता हूं, बट आपको लग रहा है आउट ऑफ फॉर्म है तो आप GH captain Lukaku vice captain कर सकते हैं। फिलहाल मैं कैप्टन लुकाकू को करूंगा, वाइस कैप्टन सेफ जीएच ही रहेंगे। आपको लग रहा है लील मारेगी, आप डेविड यिलमाज में किसी को कर सकते हैं। आपको लग रहा है लो स्कोरिंग मैच होगा, मे बी आप अलोंसो को भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी, जो भी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद मैं Telegram Channel में पोस्ट कर दूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।